नमस्कार, welcome my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 2 से शिक्षण योजना 2, प्रकरण आपका रहेगा पास पड़ोस। इससे पहले की जो शिक्षण योजना है जिसने सूरज चांद बनाया, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करें, तभी आप सही से समझ पाएंगे शिक्षण योजना का निर्माण कैसे करने हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड हो तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। वीडियो को लाइक करना और वीडियो अधिक से अधिक साथियों के लिए शेयर करना। तो यहाँ देख लेते हैं शिक्षण योजना 2। सर्वप्रथम हमारा जो कार्य रहता है वो देखेंगे यहाँ पे दिनांक जिस डेट के लिए हम कार्य करेंगे, कक्षा 2, विषय भाषा, वादन प्रथम या सेकंड डाल सकते हैं, समय 35 से 40 मिनट यहाँ रख सकते हैं। सर्वप्रथम जो हमारा जो पॉइंट रहता है वो है लर्निंग आउटकम। यहाँ हम देखेंगे कि स्थानीय व मानक भाषा का प्रयोग करते हुए छात्र अपनी अपनी जिज्ञासा की पूर्ति के लिए बातचीत करते हैं और अपने अनुभव साझा कर लेते हैं। ये इसके लर्निंग आउटकम है। यहाँ पे देखेंगे प्रकरण हमारा रहेगा पास पड़ोस। उसके बाद सीखने सिखाने की सामग्री। तो यहाँ पे हमें स्थानीय और मानक भाषा के कार्ड, लिखे हुए शब्द कार्ड लेने हैं और दीक्षा ऐप का भी प्रयोग यहाँ करेंगे। इसके बाद सीखने सिखाने की प्रक्रिया एवं गतिविधियां, यहाँ क्रम संख्या, चरण, समय, आकलन। इसके बाद हम देखेंगे शिक्षण के आरंभ में यहाँ अग्रलिखित सूची में से किसी एक के बारे में बच्चों से स्थानीय भाषा में बातचीत करेंगे। बीच बीच में बच्चों की भी मौका देंगे कि जो देखा या जानते हैं इसके बारे में बताएं। तो सूची हमारी इस तरह रहेगी, इसका समय 5 मिनट रहेगा और आकलन में प्रतिक्रिया और सहभागिता देखकर। यहाँ सर्वप्रथम जो खेती का काम होता है, इसके बाद सिलाई का काम, कपड़े की धुलाई का काम, जूता सिलने का काम, फेरी वाले, चूड़ी वाले का काम, चाय वाले का काम, किराना की दुकान वाले का काम। नोट, छात्रों को अपनी बात खुलकर रहने कहने का मौका देंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, शिक्षण के दौरान यहाँ समय 20 मिनट रहेगा और आकलन में प्रतिक्रिया और सहभागिता देखकर। तो शिक्षक पाठ्य पुस्तक में बने चित्र को दिखाते हुए नीचे लिखे बिंदुओं पर बातचीत करेंगे। जैसे कि नंबर 1 देखेंगे पॉइंट, पाठ के चित्र में क्या क्या दिख रहा है। सेकंड रहेगा ऐसा क्या क्या दिख रहा है जो तुम्हारे गांव में है या नहीं है, कौन क्या कर रहा है, अखबार में क्या छपा होगा, बस का कहाँ जा रही होगी, तोता क्या बोल रहा होगा, नल के पास फूल किसने लगाए होंगे? दूध दूते समय माँ क्या सोच रही होगी? नल के पास लड़की अपनी दादी से क्या कह रही होगी? तो ये चित्र में सीन है, उनके अनुसार हम पूछेंगे। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि बच्चों को अपनी बात कहने का पूरा मौका देंगे। अब छात्रों से पाठ्य पुस्तक से पेज 13-14 खोलने को कहेंगे। पाठ में जो चित्रों को देखकर छात्र आपस में अपने अनुभव, अनुमान और कल्पना के आधार पर अपनी भाषा बोली में बातचीत करेंगे। शिक्षक कक्षा में छात्रों की मदद करेंगे। शिक्षक छात्रों की बातचीत में आए स्थानीय भाषा बोली के शब्दों को बोर्ड पर लिखकर उनके मानक रूप भी बच्चों की मदद से लिखेंगे और पुनरावृत्ति कराएंगे। छात्रों को प्रश्न पूछने का मौका देंगे। शिक्षक बोर्ड पर लेखन कार्य करेंगे। यहाँ देखेंगे स्थानीय शब्द में और मानक शब्द में क्या अंतर होता है। स्थानीय शब्द देखेंगे, एक जो है लिखा हुआ खटिया, सेकंड है भट्टा। तो मानक शब्द जो इसका शुद्ध रूप होता है, खटिया के लिए हम चारपाई कहते हैं और भट्टा के लिए हम बैगन कहते हैं। छात्रों से श्यामपट्ट पर मिलान करने को कहेंगे। कुछ हम शब्द लिखेंगे, जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ सपड़ी, तुरैया, मूरी, फौरो, ये हमारे स्थानीय भाषा के शब्द हैं। और यहाँ मानक भाषा में देखेंगे तो तोरई को हम तोरई कहते हैं, सपड़ी को अमरूद कहते हैं, मूरी को मूली और फौरो को फावड़ा कहते हैं। इस तरह से मिलान कराएंगे। अब आता है गृह कार्य, इसका समय रहेगा 5 मिनट। यहाँ क्या करना है हमें 5-5 स्थानीय शब्दों को मानक भाषा में लिखकर लाने को कहेंगे। आगामी शिक्षण योजना, यहाँ देखेंगे कक्षा शिक्षण में आकलन व फीडबैक के दौरान आ रही कठिनाइयों को ध्यान में रखकर आगामी शिक्षण योजना का निर्माण करेंगे। तो ये थी कक्षा 2 की शिक्षण योजना, पार्ट 2 आपका पास पड़ोस है। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।